वेलकम टू ऑल, स्वागत है आप सभी का RS SIR YouTube channel पे। और हम आ चुके हैं एक ज़बरदस्त इंफॉर्मेशन के साथ में। जी हाँ, बच्चों के बहुत सारे कॉल्स आ रहे थे और 24 जून से आपके फॉर्म भरे जाना है, तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रेडी करें, उनको कलेक्ट करें, क्योंकि विदाउट कंप्लीट डॉक्यूमेंट्स के आपके फॉर्म रिजेक्ट होने वाले हैं। और सही फॉर्म एंट्री नहीं करेंगे तो भी आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा, क्योंकि क्लियरली मेंशन कर रखा है जो ऑफिशियल Notification आया उसमें। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक पूरा फोकस करके नोट करके रखिएगा, जो जो इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट यहाँ पर मैं डॉक्यूमेंट्स की आपको बताता हूँ, जो ऑफिशियल Notification आया है वहां से मैंने ये स्क्रीनशॉट आपके लिए लेकर लगाए हैं और मैं यहाँ पर क्लियर कर देता हूं। ये ही जो मैंने पीपीटी बनाया है, इंफॉर्मेशन बनाया है, ये मैं आपको Telegram पर भी डाल दूंगा। अगर यहाँ पे मैंने एक लाइन लिखी है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट है उसके लिए वीडियो है, और अगर ये कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप नहीं देते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। तो प्लीज बेटा ध्यान से, क्योंकि पूरी की पूरी प्रिपरेशन आपके अगर ऑनलाइन फॉर्म ही रिजेक्ट हो जाएगा तो फिर किस काम की। तो बेटा प्लीज स्टडी से भी कई गुना ज्यादा ये आपका वीडियो होने वाला है, और पूरा देखिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों को भी शेयर करिएगा ताकि उनको भी इन चीजों से अवेयर हो सके। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, यहाँ पे पॉइंट नंबर 4 जो ऑफिशियल Notification है उसका पॉइंट नंबर 4 है, following documents are to be uploaded as respective candidate. जो आपका एप्लीकेबल है कैंडिडेट, रेस्पेक्टिव कैंडिडेट है, अप्लाई करने के लिए उसको ये, ये डॉक्यूमेंट से क्या करने पड़ेंगे, अपलोड करने पड़ेंगे जब वह फॉर्म भर रहा होगा तब। उसमें देखिए सबसे पहले आप नोट कर सकते हैं अपनी कॉपी में, यहाँ पे लिखा हुआ है क्लास टेंथ या आपका जो मैट्रिकुलेशन पासिंग सर्टिफिकेट है वो टेंथ का मार्कशीट आपका जो है या पासिंग सर्टिफिकेट है आपका, वो यहाँ पर आपको अपलोड करना है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट देखिए, इंटरमीडिएट या टेन प्लस टू या इसके इक्विवेलेंट जो भी आपकी मार्कशीट है वो, या तो आपका टेन इंटरमीडिएट टेन प्लस टू या इसके इक्विवेलेंट जो भी मार्कशीट है, या देखो और जिन बच्चों ने बारहवीं नहीं करी, डिप्लोमा किया है, 3 साल का डिप्लोमा किया है, जो फाइनल ईयर की मार्कशीट है वो, इसने बोला है 3 year engineering diploma final year marksheet, जिन बच्चों ने डिप्लोमा किया है फाइनल ईयर की मार्कशीट है वो यहाँ पर अप्लाई करेंगे और उसकी रिक्वायरमेंट यहाँ पर होने वाली है। या 2 ईयर का आपका वोकेशनल कोर्स है उसकी मार्कशीट, और यहाँ पर अगर marksheet of non vocational course with subject English, physics और मैथमेटिक्स की जो मार्कशीट है आपकी वो आपको करनी है। तो ये हो गया पहला कंपलसरी। उसके बाद में ये, इसमें या तो आपके पास ये होगा या आपके पास ये होगा या आपके पास ये होगा, ये हो गए पहले दो पॉइंट क्लियर, ठीक है, ओके। अगला पॉइंट आपका सी पॉइंट क्या है, ध्यान दीजिए, विशेष तौर से नोट करिएगा। पासपोर्ट साइज रिसेंट, देखो पासपोर्ट साइज फोटो आपको चाहिए, रिसेंट कलर फोटोग्राफ, ध्यान दीजिए taken not before April 2022, अप्रैल 2022 के पहले का फोटो नहीं चलेगा। अब बच्चा सोचेगा कि वो कौन सा देखने आएंगे, अपन तो चिपका देंगे, लेकिन आगे देखिए क्या लिखा है, फोटो का साइज, जो फोटो आप लेंगे, क्योंकि वहां पे डिजिटली अपलोड होगी, कोई चिपकानी तो है नहीं उस पे, ठीक है, तो उसकी जो साइज है टेन के बी से लेकर फिफ्टी के बी तक होनी चाहिए। और ध्यान दीजिए बैकग्राउंड देखो क्या लिखा है, front portrait in light background without, ध्यान दीजिएगा, हेड गियर, कोई भी आपके सिर के ऊपर केप वगैरह नहीं होनी चाहिए। जो सिख है बच्चे हैं उनको अलाउ है, बाकी किसी को केप वगैरह सिर पे अलाउ नहीं है। ध्यान दीजिए, the photograph is to be taken with candidate holding a black slate. एक आपको ब्लैक स्लेट लेनी है, ध्यान दीजिए क्या क्या लिखना उस पे। In front of his chest, chest के सामने एक स्लेट बच्चा यूं करके पकड़ के फोटो ले लेगा, जिसमें आधा, मतलब ये जो आपकी ठोड़ी है ये पीछे जा रही है, उसके ऐसे करके पकड़ लिया, आधा चेहरा उसमें ढक गया। चेस्ट के सामने पकड़ना है, है ना, स्लेट का ध्यान रखना, कहीं बड़ी स्लेट हो तुम उसको आधा ढक दो अपना चेहरे को, ध्यान रखना। चेस्ट के सामने स्लेट को पकड़ना है विथ his name number एक एंड डेट ऑफ फोटोग्राफ। ये स्लेट पे दो चीजें लिखनी है। अब बच्चा क्या करता है, तीन चीजें लिखता है, कई बार पहले भी हुआ है, अपना नाम भी लिख देता है। नहीं, आपको क्या लिखना है, यहां पर आपको ब्लैक जो स्लेट है उस पर एक तो खुद का ये वाला नाम, ठीक है, और आपका डेट ऑफ फोटो टेकन, जो फोटो टेकन लिए वो दोनों हो गया। अब तीसरी जो चीज बच्चा ऐड करता है वो क्या करता है, डीओबी, डेट ऑफ बर्थ, यानी नाम आ गया और आपका क्या आ गया, डेट ऑफ फोटो आ गया, किस दिन आपने फोटो ली है। और अप्रैल से पहले की फोटो नहीं होनी चाहिए, अप्रैल के बाद में अगर ऐसी फोटो है तो ठीक है, लेकिन इसमें आपको डीओबी नहीं लिखनी है। बच्चा स्लेट पे भी कई बार डीओबी लिख के तीसरा पॉइंट ऐड करता है, जो कि आपको नहीं करना है। उसके बाद में जब आप थंब इंप्रेशन किसी व्हाइट पेपर पे लगाओगे तो देखो क्या लिखा है, कैंडिडेट लेफ्ट हैंड, ये बात ध्यान रखना, लेफ्ट हैंड, बार बार कह रहा हूं, ये गलतियां मत करना, बच्चे बाद में फोन कॉल करेंगे सबमिट करने के बाद में, अभी अवेयर करवा रहा हूं। लेफ्ट हैंड जो थंब इंप्रेशन है उसका इमेज लेना और उसकी साइज है टेन के बी टू फिफ्टी के बी, है ना। थंब इंप्रेशन वो भी होगा लेफ्ट वाला, और उसका फिर पिक लेके उसको कन्वर्ट करना है डिजिटल पिक में। उसके बाद में देखिए कैंडिडेट सिग्नेचर इमेज साइज वो भी दस से पचास के बी, जो आपके सिग्नेचर है वो भी दस से पचास के बी के होने चाहिए। व्हाइट पेपर पे सिग्नेचर करना और फिर उसका फोटो लेके उसको डिजिटल सिग्नेचर में कन्वर्ट करके अपलोड करना है आपको। देखिए candidates parents signature, candidate parent signature image, क्यों? अगर आपका एज सत्रह सॉरी अट्ठारह से कम है, फॉर्म भरते टाइम अगर आपका एज अट्ठारह से कम है, क्योंकि फॉर्म अलाउ है साढ़े सत्रह से लेकर तेईस तक, अगर आपकी एज अट्ठारह से कम है तो आपके फॉर्म में आपके पेरेंट्स के सिग्नेचर भी अलाउ होंगे। If candidate is below eighteen years on the date of the filling on online application. 18 से ऊपर है तो आपको अपने पेरेंट्स का सिग्नेचर का पिक अपलोड करने की जरूरत नहीं है। ध्यान दीजिए, the marksheet indicating marks in English subject in diploma. अगर आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो आपको वो मार्कशीट लगानी है जिसमें इंग्लिश का स्कोर हो, क्योंकि 50 प्लस परसेंटेज या 50% आपका इंग्लिश रिक्वायर्ड है, तो मार्कशीट आपको वो अपलोड करनी है जिसमें इंग्लिश स्कोर आपका इंग्लिश सब्जेक्ट का स्कोर आ रहा हो। यहाँ पे इन्होंने कोष्टक में भी डाल रखा है। और इन ट्वेल्थ या tenth English is not a subject in diploma. यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि वो मार्कशीट अपलोड होनी चाहिए जिसमें इंग्लिश सब्जेक्ट आपका दिया गया हो। ये कुछ चीजें क्लियर हो गई, इनको विशेष तौर से नोट करना चाहे वीडियो को बैक करके फिर से कोई चीज समझ नहीं है तो देख लेना, ये बहुत जरूरी है। उसके बाद मैं आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पे देखिए, इन चीजों को समझिएगा गौर से। एग्जामिनेशन फी आपका दो सौ पचास रुपए है, कैंडिडेट को पेड करना है, यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। The payment can be made by using debit card, credit card, जो भी है, बैंकिंग पेमेंट मेथड जो भी है, है ना। एग्जामिनेशन फी कैन चालान, चालान से भी आप जो फी है उसको पेड कर सकते हैं, कोई बात नहीं है। यहाँ पे ये वाला पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि वो वाला आप जिससे फॉर्म फिल कराओ कैफे वाला वो कर देगा। लेकिन अब बच्चे सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं उसको ध्यान से सुनना, बहुत बड़ी समस्या जो कॉल्स हम बच्चों के लेते हैं, हमें पता है क्या, candidate must have his valid email ID. बच्चा क्या करता है, जिससे फॉर्म फिल करवाता है उसी का ईमेल आईडी, भैया ईमेल आईडी तो नहीं है तुम ही डाल दो, इतने पढ़े लिखे हो तुम, अब ईमेल आईडी आपका खुद का होना चाहिए और किसी बच्चे का नहीं भी है तो वो क्रिएट कर ले, ईमेल आईडी खुद का होना चाहिए, valid email ID, permanent email ID हो, यानी कि कोई नंबर लिया और बना लिया ईमेल आईडी जो बाद में आपके पास हो, जो नंबर आपके पास मौजूद हो। और देखिए mobile number for successful online registration, आपके पास वैलिड मोबाइल नंबर और वैलिड आपका ईमेल आईडी होना चाहिए, जो बाद में जितने भी आपके कन्वर्सेशन होंगे वो ईमेल आईडी पर ही होंगे। Candidate should be enter Aadhaar number in online application, candidate from Jammu and Kashmir, Assam, ये आपका मेघालय वगैरह, यहाँ पर इनको डाल रखा है एक्सपेक्टेड द सेम वाली चीजें। तो ये जब ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो ये इन्फॉर्मेशन आपकी रहेगी। मैंने ये जितनी भी इन्फॉर्मेशन है इनको दोनों लैंग्वेज में कन्वर्ट करके भी इस स्लाइड में लगाया है। अगर आप इसको देखना चाहते हैं, समझ नहीं आया है तो आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके समझ सकते हैं, यहाँ पर वीडियो को पॉज करके समझ सकते हैं, वीडियो को रोक लो और फिर पूरा पढ़ लो। यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके रोक लो, फिर से पूरा समझ लो और फिर आगे चले जाओ, और यहाँ पर आप वीडियो को पॉज कर लो, रोक लो और फिर आप आगे चले जाओ। ये आपका लास्ट वाला जो एग्जामिनेशन फी वाला, यहाँ पर आप वीडियो को रोक के समझ सकते हैं, यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके समझ सकते हैं और इसको पढ़ सकते हैं अगर आपका कोई डाउट अभी भी रह गया है। अब तैयारी करनी 30 दिन आपके पास है, 30 डेज का ऐसा कोई स्टडी प्लान जो आपको आपके गोल तक पहुंचाए, मैक्सिमम चीजें आपको रिवाइज करवा दे, क्योंकि 30 दिन में रिवीजन करना है, बेहतरीन अंदाज में प्रैक्टिस करनी है, और वो चीजें आपको अगर मिलती है देन आपको आपका गोल निश्चित रूप से मिलेगा। क्योंकि बहुत सारे बच्चे हैं इस टाइम पे जो तैयार हैं, लेकिन वो सिस्टमेटिक वे में अगर तैयारी नहीं करेंगे तो वो पेपर नहीं निकाल पाएंगे। जिसने एक पोलो मतलब पर्टिकुलर प्लान को फॉलो कर लिया वो बच्चा वहां तक पहुंचेगा। तो थर्टी डेज का स्टडी प्लान हमारी टीम ने जारी आपके लिए कर दिया है। जिन बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है थर्टी डेज का स्टडी प्लान हमारी टीम के साथ में, वो बच्चा ज्वाइन करेगा। और यहां पर हेल्पलाइन नंबर मैंने डाल रखे हैं, आप इन हेल्पलाइन नंबर पर कनेक्ट कर सकते हैं। हमारे लिए जो थर्टी डेज का स्टडी प्लान है उसके दो पार्ट हैं, एक जिसमें आपको टीचर्स लाइव प्रैक्टिस करवाएंगे, ट्रिपल नाइन का जो बैच आपका कंप्लीट ट्रिपल नाइन वाले बैच में कंप्लीट आपको LIVE CLASSES मिलेगी, टीचर्स आपको प्रैक्टिस करवाएंगे poll ranking, leader board, negative marking के साथ में। और दूसरा जो इसका पार्ट है वो है आपका नोट्स बैच, क्योंकि आपके पास केवल तीस दिन है, थर्टी डेज है, और तीस दिन में आप नोट्स नहीं बना सकते, केवल और केवल क्या कर सकते हैं, उनको रिवाइज कर सकते हैं, मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये नोट्स बैच आपका, तो ये दोनों बैच आपको ज्वाइन करके पर्टिकुलर प्लान के साथ में हमारी टीम के साथ मिलकर तैयारी करनी है। अगर आपका कोई भी डाउट है कोर्स से रिलेटेड, क्लास से रिलेटेड, आप हमारे दिए गए हेल्पलाइन नंबर पे कनेक्ट कर सकते हैं और अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। दिए गए डॉक्यूमेंट्स के रिगार्डिंग अगर आपका अभी भी कोई डाउट है देन आप कमेंट बॉक्स में उसको पिन कर सकते हैं, और हो सके तो इस इंफॉर्मेशन को अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। Thank you so much, love you all, bye bye, जय हिंद।